हेलो व्यूअर्स, कैसे हो आप सब? आई होप बहुत अच्छे होंगे। इंग्लैंड वर्सेस pakistan के बीच में टेस्ट सीरीज चल रही थी। ये हिस्टोरिक क्यों थी? क्योंकि इंग्लैंड बहुत टाइम बाद यहाँ पर वापस आया है और उन्होंने सीरीज़ खेली और pakistan का वाइट वॉश कर दिया। ऐसा मैंने शायद वाइट वॉश किसी टीम का नहीं देखा जो कि इतना वन साइडेडली, इतना डोमिनेंस इंग्लैंड ने यहाँ दिखाया। उनकी जो बैज़बॉल की रणनीति है उसमें क्या उनका पॉजिटिव साइन निकल कर आया और इसके अलावा pakistan ने ऐसी क्या गलतियाँ की जो कि हम इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो दोस्त, अगर आप इंटरेस्ट हैं क्रिकेट टॉपिक में, आईपीएल में, तो इस वीडियो को जरूर लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तीसरा टेस्ट तो आपको पता है कि पहला टेस्ट उन्होंने रावलपिंडी में बनाया, अपनी बैटिंग फ्रेंडली पिच बनाई, मुर्दार पिच बनाई, डीमेरिट पॉइंट मिला उस पिच को, कोई फ़र्क नहीं पड़ा उस चीज़ को लेकर। वहाँ पर इंग्लैंड ने 75 ओवर में 500 का स्कोर खड़ा कर दिया, जिससे कि ये मायने रखता है कि इंग्लैंड ने डोमिनेशन पूरा दिखाया। फिर pakistan की टीम 400 का स्कोर खड़ा कर दी और पा-, इंग्लैंड फिर से एक बड़ा स्कोर लगाती है और pakistan को ऑल आउट कर देती है। तो कहीं ना कहीं pakistan के पास फास्ट बॉलर्स मिसिंग मुझे नज़र आए तीनों टेस्ट में, जो कि वो जानी जाती है कि फास्ट बॉलिंग के लिए जो उनके हर मैच में विकेट निकाल कर देते हैं। बट इन तीनों टेस्ट मैच में एक सिमिलैरिटी नज़र आई कि फास्ट बॉलर्स अच्छे नहीं हैं। चलो, आपके पास बॉलर्स लिमिटेड हैं, पावर pakistan को एक बॉलर्स का पावर हाउस माना जाता है और ऐसे दिन देखने को मिलेंगे मैंने कभी एक्सपेक्ट भी नहीं किया था। तो यहाँ पर फिर सेकंड टेस्ट शुरू होता है। तो सेकंड टेस्ट में भाई वो बनाते हैं spin friendly pitch, but England उस चीज़ के लिए भी प्रिपेयर था कि हाँ ये बॉलिंग फ्रेंडली पिच बना रहे तो वहाँ पर भी अपनी बैटिंग अच्छी करेंगे। तीनों मैच में हैरी ब्रुक ने तीनों मैच में शतक लगाया और मेरे हिसाब से वो मैन ऑफ द सीरीज लेके जाने वाले हैं इस पूरी सीरीज में। हैरी ब्रुक ही डिफरेंस नहीं है, आप देख सकते हो कि दोनों टीमों का ओपनर स्लॉट क्या जबरदस्त का है। इमाम उल हक आपके रेगुलर मैचेस खेल रहे हैं और इतनी सिंपल बॉल में आउट हो रहे हैं। अब्दुल शफीक सिंपल सीधी बॉल भी नहीं खेल पा रहे, तो भाई क्या खेलेंगे वो। एक टैलेंटेड प्लेयर है, मानता हूं मैं, उनके पास कैलिबर है, बट उन्होंने काफ़ी इमैच्योर क्रिकेट खेली है और बिल्कुल भी मैच्योरिटी नहीं दिखाई pakistan की टीम ने, चाहे उनके कप्तान हो, वाइस कैप्टन हो। मोहम्मद रिजवान क्यों खेल रहे हैं मुझे तो ये समझ नहीं आ रहा। मोहम्मद रिजवान की कोई भी मेरे स-, अ, टेस्ट में तो कोई उनकी सफलता है ही नहीं। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ एक शतक लगाया, बट वो, अ, जो हम जाने जाते हैं ना, वो जिस बैटिंग के लिए जाने जाते हैं वो बिल्कुल भी नहीं करी। तो यहाँ पे सरफराज की वापसी होनी चाहिए और pakistan की टीम एक बड़े चेंज डिमांड कर रही है, चाहे टीम हो चाहे चेयरमैन हो, वो भी डिमांड कर रहे हैं। और काफ़ी सारे जो pakistan cricket को जो पसंद करते हैं वो भी निराश हैं इस वक्त, चाहे वो किसी भी देश से हों। तो कहीं ना कहीं pakistan में जो है वो चेंज की ज़रूरत है। और इंग्लैंड के लिए सबसे ज़्यादा क्या पॉजिटिव रहा है वो हैरी ब्रुक है। आने वाले टाइम पे जो उनके सेलेक्टर हैं उनके लिए बड़ी समस्या बन के ये आने वाली है ना कि हैरी ब्रुक को खिलाएंगे या फिर जॉनी बेयरस्टो जो ठीक हो गए आने वाले हैं उनको खिलाएंगे, तो सब बड़ी समस्या है। तो यहाँ पर फिर जॉनी बेयरस्टो को, अ, ओपनिंग में फिट करने का विचार होगा। और जैक क्रॉली ने भी अच्छी बैटिंग की है और जो उनके ओपनर रहे हैं वो भी काफ़ी अच्छी बैटिंग कर गई है। पर pakistan के लिए मेरे हिसाब से यहाँ पे पॉजिटिव पॉइंट क्या रहा है, तो पॉजिटिव पॉइंट रहा है मेरे हिसाब से सऊद शकील। सिर्फ एक पॉइंट नजर आया मुझे, सऊद शकील एक बेहतरीन बल्लेबाज मुझे नजर आया और गेंदबाजी में अबरार अहमद नजर आया। और कोई भी पॉजिटिव साइन मुझे यहाँ नजर नहीं है, चाहे मोहम्मद अली लीजिए, उनका ओपनिंग स्लो ढंग से चलता नहीं है, विकेट जब भी गिरती है बेकार लगातार विकेट गिरते हैं। बाबर आजम हमेशा फ्लॉप, बैटिंग में तो अच्छे हैं पर किस टाइम पे कौन से बॉलर को लगाना है वो बिल्कुल भी उनको नहीं पता और थोड़ी सी मैच्योरिटी दिखानी पड़ेगी। और यहाँ पे सलमान अली आगा को ऐसे मौके बार बार नहीं मिलेंगे भाई। सलमान अली आपको पता है कि कोई भी टीम जब आती है आपके छः सात विकेट जल्दी गिरते हैं तो टेलर टेलेंडर्स के साथ उनको बैटिंग करनी नहीं आती। सबसे बड़ा पॉइंट ये है कि टेलेंडर्स के साथ बैटिंग कैसे की जाती है। और आप अगर 180 का लक्ष्य रखते हो किसी टीम के लिए और वो छः सात ओवर में पचास क्रॉस कर जाए, जो टीम है वो आपके ऊपर पहले ही हावी हो चुकी है। तो इंग्लैंड का ये क्रिकेट है तो आपको उनके जो बैज़बॉल गेम है ना उसके खिलाफ कोई ना कोई रणनीति लेकर आनी चाहिए थी। स्पिन पर आप स्टक रहे, स्पिनर्स आपको हमेशा मैच नहीं जिताएंगे, आपके पेसर्स को भी आपको गेम में रखना पड़ेगा। यहाँ पर कोई उनका एक्सपीरियंस गेंदबाज था ही नहीं। मोहम्मद वसीम जूनियर क्या एक प्रॉपर बॉलर है? बिल्कुल भी नहीं। आप किसी बच्चे से पूछेंगे वो एक प्रॉपर बॉलर है ही नहीं। तो यहाँ पे pakistan में एक प्रॉपर बॉलर नहीं खेला उन्होंने, पूरी की पूरी ऑलराउंडर टीम उतारने की कोशिश की, चाहे फ़हीम अशरफ ले लो या फिर सलमान अली आगा, जो भी उनके बॉलर्स उतरे हैं, नुमान अली, चलो गेंदबाजी में तो स्पिन में तो ठीक है, बट उनकी जो पेस डिपार्टमेंट है वो कहाँ है। तो इंग्लैंड के लिए सबसे बड़ा पॉजिटिव पॉइंट तो यही निकल कर आया ना कि pakistan के पास प्रॉपर बॉलर है ही नहीं, तो चलो उनको अटैक करते हैं। और जब आपने पार्ट टाइम बॉलर लगाए तो इंग्लैंड ने अटैक किया। तो मैं कोई इसको लेकर शौक नहीं हूँ, इंग्लैंड ने इतना बड़ा काम कर दिया, क्योंकि आप जानते हो, pakistan के फैंस भी जानते हैं कि pakistan की टीम जो है ना उनका बहुत बुरा वक्त तो चल ही रहा है, बट वो खराब क्रिकेट खेल रहे हैं, तो इसके ऊपर ध्यान देने की जरूरत है। और pakistan का जो कोचिंग डिपार्टमेंट है उसमें भी कहीं ना कहीं बदलाव की जरूरत है। दोस्तों मैंने अपनी तरफ से जो मेरे को लगा कि pakistan cricket को कैसे ठीक किया जा सकता है और इस क्रिकेट में कैसे बदलाव करना चाहिए, इस सीरीज़ में क्या देखने को मिला, मैंने आपको पूरा पॉइंट टू पॉइंट बता दिया। अगर आपको पसंद आया तो उसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।